अस्सलाम वालेकुम my dear students, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और कोरोना वायरस से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर भी कर रहे होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर The Trust School की तरफ से। ये ट्यूटोरियल है क्लास प्रेप के लिए और टॉपिक है Ot Words। प्यारे बच्चों, कुछ दिन पहले की बात है, लेटर ओ ने मुझसे हेल्प मांगी। उन्होंने कहा, टीचर प्लीज़ हेल्प मी, मैं बहुत राउंड हूँ और चलते चलते गिर जाता हूँ लाइक अ बॉल। सारे लेटर्स मेरे साथ खेलते हैं बॉल की तरह, लेकिन कोई भी मुझे अपनी टीम में ऐड नहीं करता। मैं भी बहुत सारे राइमिंग वर्ड्स बनाना चाहता हूँ, जैसे एट, एन और इन में बनाए। लेकिन जब मैं लेटर डी के पास गया तो उन्होंने मुझे कहा, no O, you are too short. और जब मैं लेटर सी के पास गया तो उन्होंने कहा, no O, you are too round. Letter R, P और एच ने मेरे साथ बॉल की तरह खूब प्ले किया, मगर फ्रेंडशिप नहीं की। और फिर लेटर ओ की हेल्प के लिए मैंने तमाम अल्फ़ाबेट में से लेटर टी को ढूंढा, जिसके साथ खड़े होकर लेटर ओ कभी भी नहीं गिरेंगे, क्योंकि लेटर टी हमेशा स्ट्रेट खड़े रहते हैं। लेटर ओ के साथ फ्रेंडशिप करने के बाद इनकी टीम का नाम बन गया ऑट। ओ ठ ऑट, ओ ठ ऑट। इस तरह लेटर ओ खुश भी हो गए और वो तमाम अल्फ़ाबेट जो कि पहले फ्रेंडशिप नहीं करना चाहते थे, अब वो ऑट टीम का हिस्सा बनना चाहते थे। जैसे जब ख के साथ ऑट मिला तो बन गया खॉट, खॉट। इसी तरह से जब ह के साथ ऑट मिला तो बन गया हॉट, हॉट। प के साथ ऑट मिला तो बन गया पॉट, पॉट। और ड के साथ ऑट मिलने से बन गया डॉट, डॉट। और र के साथ जब ऑट मिला तो बन गया रॉट। चलिए चलते हैं और अब इन Ot Words की थोड़ी सी और प्रैक्टिस कर लेते हैं, जिसके बाद ये हमें बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे। सो सबसे पहला वर्ड है ट ऑट डॉट, डॉट। जी हाँ बच्चों, डॉट उर्दू में नुक्ते को कहते हैं और ये कुछ इस तरह से दिखता है। आप लोग इसे ड्रॉ भी कर सकते हैं, ट ऑट डॉट। इसी तरह से ख ऑट कॉट, कॉट। छोटे बच्चों के बिस्तर को कॉट कहते हैं। क्या आपके घर में भी कोई कॉट है जिसमें कोई छोटा बच्चा सोता है?
प ऑट पॉट। पॉट जिसे मामा किचन में खाना बनाने के लिए यूज़ करती हैं। लेकिन एक पॉट वो भी होता है जिसमें प्लांट्स ग्रो होते हैं। इन दोनों को पॉट कहते हैं। और फिर ऑट हॉट। जी हाँ बच्चों, गरम चीज़ों के लिए हम हॉट का वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे ये सन जो कि बहुत गर्म है। और लास्ट पे र ऑट रॉट। जी हाँ, गली सड़ी या ख़राब चीज़ों को रॉट कहते हैं। ये कोई फल भी हो सकता है या कोई सब्ज़ी भी। तो बच्चों, हमें रॉट चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे हम बीमार हो जाते हैं। ऑट Words तो बहुत ही आसान थे जो कि हमें बहुत अच्छे से याद भी हो गए हैं। Dot, cot, pot, hot and rot. Very good. चलिए चलते हैं अब हम अपनी एक्टिविटी की तरफ। इस एक्टिविटी में हम लोगों ने ऑट से बनने वाली पज़ल को सॉल्व करना है और सही पिक्चर को पहचानना है। हम्म, तो ये क्या है? अच्छा, तो इसका एक हैंडल है। और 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 ये तो समझ ही नहीं आ रहा क्या है, लेकिन इसका कलर ग्रे है। ग्रे कलर की ये क्या चीज़ हो सकती है? अच्छा, मैं समझ गई, ये तो प ऑट पॉट है। प ऑट पॉट, पॉट। और ये पॉट जब स्टोव पे जाएगा तो ये हो जाएगा hot, hot. Now write the missing letters. Yes, ख ऑट खॉट, ड ऑट डॉट, ह ऑट हॉट, प ऑट पॉट। पिक्चर की मदद से ब्लॉक्स को फिल करें और पेंगुइन की हेल्प करें। र ऑट रॉट और ख ऑट खॉट। Very good. तो बच्चों, आज हम लोगों ने क्या-क्या सीखा? आज हम लोगों ने ऑट की फ्रेंडशिप करवाई और ऑट से बहुत से ढेर सारे लफ्ज़ बनाए, जैसे रॉट, डॉट, कॉट, पॉट और हॉट। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अपनी नोटबुक पे इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।